आपके लिए लेकर आया हूँ मैं एक लड़की की लव स्टोरी जो उम्र के साथ में बदल गई। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं लड़की की तरफ से। अक्सर हमें जीवन का तजुर्बा समय के साथ ही आता है, पर कोई बार कई बार हम कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिनकी वजह से हमें पछताना पड़ता है और हम सोचते हैं कि काश ये बातें हमें पहले से पता होती। आइए जानते हैं तीस से पहले कौन सी बातें हमें पता होनी चाहिए ताकि आपको जीवन का एक अच्छा तजुर्बा मिले और आपको रोना ना पड़े। जीवन में अगर हम सब कुछ पहले ही पता चल जाता तो शायद कभी किसी का दिल नहीं टूटता। ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ चीज़ें हमें उम्र के साथ साथ अपने अनुभवों से ही सीखने को मिलती हैं। हमारे अनुभव न केवल हमें एक सफल व्यक्ति के रूप में विकसित होने में मदद करते हैं, बल्कि इनमें हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने के तौर तरीके भी पता चलते हैं। मेरा यह अनुभव प्यार से संबंधित था। मैं एक ऐसे शख्स के जाल में फंस गई थी जिसने मुझे बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैं उससे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि वह मेरे साथ इतना बुरा भी कर सकता है। मैं हमेशा से ही उसकी हरकतों से अनजान थी। ऐसा इसलिए क्योंकि मैं बुरी तरह उसके प्यार में दीवानी थी। लेकिन आज जब मैं मैच्योर हो गई हूँ तब जाकर मुझे एहसास होता है कि मैंने बेकार में ही उस पर अपना वक्त ज़ाया किया। हालांकि इसमें मेरी गलती भी नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि तीस साल से कम उम्र की लड़कियों के साथ अक्सर ऐसा हो जाता है। मेरी कहानी से शायद उन लड़कियों को थोड़ा मदद मिल सकती है। वह मुझसे प्यार करता था। जब भी मैं रोती थी मुझ पर बहुत लाड लड़ाता था। यह सब कुछ मेरे लिए एक ब्यूटीफुल ड्रीम की तरह था। मैंने बस देखा कि मैं उसके प्यार में बहुत बदल गई थी। मैं पहले से ज़्यादा खुश रहने लगी थी। इस दौरान जो एक चीज़ मैं नहीं देख पाई वो यह है कि बिल्कुल भी एक व्यवहारिक व्यक्ति नहीं था। दरअसल जब आप किसी से प्यार करते हैं तो आप चाहते हैं कि वह हमेशा आपके साथ रहे, लेकिन कहने कहते हैं ना कि प्यार अंधा होता है। प्यार में सोचने समझने की शक्ति कमज़ोर हो जाती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। वह हर डेट पर मुझसे सरप्राइज देता था, मेरी पसंद का शो देखता था, मेरी पसंद उसके लिए सबसे पहले थी। वह मुझसे मिलने के लिए ऑफिस के बाद अपने घर से 20 मिनट की दूरी बस से उतरता था। मुझे लगता था कि यही मेरा ड्रीम मैन है। जब अपनी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत पल में थी तब मुझे एहसास लगता था कि मेरी शेक्सपियर वाली लव स्टोरी सच हो रही है। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि यह सब केवल दिखावा है जो वक्त के साथ बदल जाएगा। सच कहूँ तो वह केवल मेरे मज़े ले रहा था। मुझे आज भी अच्छे से याद है कि जब मैं उसे डेट कर रही थी तो मैं बहुत ज़्यादा सिंपल कपड़े पहनती थी। हालांकि वह बहुत पैसे वाला था। उसके पास न केवल अपना घर मकान बल्कि उसका सम समाज में रुतबा भी अच्छा खासा था। ऐसे में जिस दिन मैंने उसे बताया कि हम किराए के फ्लैट में रहते हैं, वह आदमी मुझे दो दिन में ही छोड़कर भाग गया। उस दिन मुझे समझ आया कि ऐसे लोग भले पांडा की तरह क्यूट दिख सकते हैं, लेकिन यह आपके जीवन में धीमे जहर की तरह होते हैं। वह हर समय आपके साथ प्यारा व्यवहार करते हैं, उनके अंदर आपको मैच्योरिटी ज़रा भी नहीं दिखती। ऐसे लोगों से बचना चाहिए। उन लोगों के बारे में हम तब तक नहीं जान पाते जब तक कि हम तीस के ना हो जाएं।